नमस्कार दोस्तों, मैं प्रिंस सैनी आपका स्वागत करता हूं हमारे चैनल लर्न एंड ग्रो में। आज हम बात करेंगे Magnetic Field Of Earth के बारे में, यानी कि जो अर्थ से रिलेटेड Magnetic Field जो जुड़ा हुआ है उसके बारे में कुछ पॉइंट्स यहाँ पर जानेंगे। तो सबसे पहले जो सर विलियम गिलबर्ट थे उन्होंने बताया था कि जो अर्थ है वो इटसेल्फ ही एक बहुत बड़े मैग्नेट की तरह काम करता है। जैसे हमने बार मैग्नेट के बारे में पढ़ा, हमें पता है उसके अंदर दो पोल होते हैं, एक नॉर्थ पोल और एक साउथ पोल। अगर हम उसकी मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्स को बनाते हैं तो वो हमारी नॉर्थ से चलती हैं और साउथ की तरफ जाती हैं। यही होता है अगर हम आउटवर्ड देखें, इनवर्ड देखें तो साउथ से नॉर्थ की तरफ जाती हैं। तो इस तरह की कंटिन्यूअस लूप बनती है। और सर विलियम गिलबर्ट के अकॉर्डिंग अर्थ जो है वो एक बहुत बड़ा मैग्नेट है, यानी कि इसी तरह का एक मैग्नेट जो है अर्थ के अंदर डीप कहीं पे दबाया गया है, या कहें कि डीप कहीं पर वो दबा हुआ है, क्योंकि अर्थ इटसेल्फ जो है एक मैग्नेट की तरह काम कर रही है। तो ये जो पॉइंट्स है ये भी देखेंगे, इनके प्रूफ क्या है कि अर्थ क्यों एक मैग्नेट की तरह काम करता है, क्यों हम ऐसा कह रहे हैं। पहले हम इस फिगर को समझ लेते हैं। तो ये हमने कुछ एंगल पर भी दिखाया है। अब जैसे कि हमें पता है जो अर्थ है, अगर हम एक सिंपल सी फिगर बनाएं तो सीधा हम नॉर्थ ऊपर ले लेते हैं, साउथ नीचे ले लेते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है, जो अर्थ है अपने एक्सिस पे थोड़ी टिल्टेड है। तो इसी तरह से जो ये मैग्नेट है थोड़ा टिल्ट दिखाया गया है। और ये जो एक्सिस अगर हम लें कि कितना टिल्टेड है, जैसे मान लीजिए इसको आप नॉर्थ पोल कहते हैं, इसको साउथ पोल बोलते हैं, तो ये कितना टिल्टेड है, लगभग जो है 11.3 डिग्री ये जो एंगल है ये इससे टिल्टेड होता है। ये जो मैग्नेट हमने लिया या कहें कि जो टिल्टेड एक्सिस है इतने के करीब है, फिलहाल 11.3 डिग्री के करीब ये है। तो वेस्ट की तरफ कहें कि इस तरफ वेस्ट है ना, तो वेस्ट की तरफ लगभग इतना टिल्टेड ये होता है। और अब इसके अंदर ध्यान से समझिएगा, जो मैग्नेट की पोजीशन है इस तरफ ये साउथ है मैग्नेट का, जो हम डीप जो बरीड मैग्नेट की जो एक तरह का हम इमेजिन कर रहे हैं कि मैग्नेट है, वैसे ऐसा होता नहीं है, लेकिन हम इमेजिन कर रहे हैं, तो इसका साउथ इस तरफ होता है। ये ध्यान रखना है, नॉर्थ पोल की तरफ इस डीप बरीड मैग्नेट का जो हम मान रहे हैं कि है, साउथ इस तरफ होता है। ये भी हम जानेंगे क्यों होता है। और जो ये नॉर्थ पोल है, तो इसीलिए जो इसके ये जो यहाँ पर ये जो एक्सिस टिल्टेड है, इसको हम नॉर्थ मैग्नेटिक पोल बोलते हैं। ये नॉर्थ जियोग्राफिक पोल होता है, ये नॉर्थ मैग्नेटिक पोल होता है, ध्यान से समझिएगा। इसी तरह से यहाँ पर ये साउथ जियोग्राफिक पोल होता है अकॉर्डिंग टू जियोग्राफी। और ये जो टिल्टेड है, ये जो मैग्नेट को, यानी कि कोई भी अगर आप सस्पेंड करते हैं मैग्नेट, बार मैग्नेट, तो उसको जो अपनी तरफ खींचता है, तो यहाँ पर ये जो है साउथ मैग्नेटिक जो एक्सिस होता है, तो ये साउथ मैग्नेटिक है, ये जियोग्राफिक साउथ है।
ये जियोग्राफिक नॉर्थ है और ये जो है नॉर्थ मैग्नेटिक पोल हमने लिया। यहाँ पर यह भी ध्यान रखना है कि जो ये एन एम और जो हमने एस एम पॉइंट लिए हैं, ये कहीं अर्थ के अंदर नहीं है, इंटीरियर पे नहीं है, ये अर्थ के सरफेस पर है। तो ये सरफेस पर है तो इसलिए इनकी पोजीशन को हम लॉन्गिट्यूड और लैटिट्यूड से दर्शा सकते हैं कि इतने लॉन्गिट्यूड पे है, इतने लैटिट्यूड पर है। अगर इसमें हम एन एम की बात करें, ये जो पॉइंट है वो एट प्रेजेंट की बात करें लगभग वो नॉर्थ कनाडा के अंदर है। फिलहाल अगर हम बात करें ये नॉर्थ कनाडा के अंदर है। और अगर इसकी लॉन्गिट्यूड की बात करें लगभग 71.8 डिग्री 71.8 डिग्री वेस्ट है। और इसकी लैटिट्यूड की बात करें, ये तो क्या हो गया लॉन्गिट्यूड, और इसकी लैटिट्यूड की बात करें वो लगभग है 79.74 डिग्री नॉर्थ। तो लगभग एट प्रेजेंट आप ये कह सकते हैं। इसी तरह से अगर हम एस एम की बात करें, ये जो पॉइंट है ये बिल्कुल अपोजिट टू एन एम होगा, क्योंकि बिल्कुल इसी एक्सिस पर है तो बिल्कुल अपोजिट टू एन एम होगा। अगर इसके लॉन्गिट्यूड की बात करें, इसका जो लॉन्गिट्यूड है वो लगभग है 108.2 डिग्री ईस्ट पर, और इसके जो लैटिट्यूड की बात करें वो है लगभग 79.74 डिग्री साउथ पर। जैसे 79.74 डिग्री नॉर्थ पर है, ये 79.74 डिग्री साउथ पर है। तो इस तरह से लॉन्गिट्यूड और लैटिट्यूड को आप दिखा सकते हैं लगभग, क्योंकि चेंज होता रहता है। तो लेकिन होता कहीं जो हजारों सालों में है, लेकिन ये चेंज इसमें मिलता रहता है। फिलहाल लगभग जो है आप ये कह सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए जो ये जियोग्राफिक नॉर्थ है और जो मैग्नेटिक नॉर्थ हमारा ये पॉइंट है, इन दोनों के बीच में दूरी लगा लें, चाहे इन दोनों के बीच में दूरी लगाएं, लगभग ये 2000 किलोमीटर की होती है, 2000 किलोमीटर की होती है। जिस तरह से हम कहें कि अगर कंपास को लेकर हम जियोग्राफिक नॉर्थ की तरफ जाएंगे तो हम यहाँ पर नहीं जाएंगे, वो हम मैग्नेटिक नॉर्थ की तरफ जाएंगे, क्योंकि जो कंपास है वो तो हमारी इस तरफ अलाइन होगी जो उसका पॉइंट है, तो हम इससे 2000 किलोमीटर दूर जा रहे हैं। एक तरह से कहें कि यहाँ पर जा रहे हैं, यहाँ पर नहीं जा रहे। कंपास की हेल्प से अगर हम जाएंगे, लेकिन आजकल तो टेक्नोलॉजी ने बड़ी जो है इम्प्रूवमेंट की है, तो आप एग्जैक्ट जो है लोकेशन पर जा सकते हैं। लेकिन पहले जो थे शिप के अंदर कंपास यूज किए जाते थे और हम देखते थे कि जब अलाइन होती थी कंपास तो नॉर्थ पोल की तरफ होती थी, जो कंपास का नॉर्थ होता था। अब वो जो कंपास का नॉर्थ होता था, जैसे कि मान लीजिए कंपास का ये नॉर्थ पोल ले लें इस तरह से, और ये साउथ पोल ले लें, ये नॉर्थ ले लें, ये वाला पोल।
तो ये जो नॉर्थ है वो किस तरफ होगा, हमारा इसकी तरफ होगा, नॉर्थ मैग्नेटिक की तरफ। अब ये नॉर्थ मैग्नेटिक की तरफ क्यों होगा? क्योंकि हमें पता है नॉर्थ पोल और नॉर्थ पोल ये तो एक दूसरे को रिपेल करने चाहिए, तो ये क्यों होगा? तो इसीलिए जो हम ये बरीड मैग्नेट को मान रहे हैं, इसका साउथ पोल नॉर्थ मैग्नेटिक की तरफ है। यानी कि जब आप कंपास को, जो इसका नॉर्थ जो साइड है कंपास का और ये साउथ साइड है, कंपास को लेंगे तो ये जो नॉर्थ साइड है इस नॉर्थ मैग्नेटिक की तरफ होगा, लेकिन एक्चुअल में जो बरीड मैग्नेट है उसका साउथ पोल इस तरफ है, क्योंकि साउथ पोल ही तो नॉर्थ को अपनी तरफ खींचेगा। तो इसीलिए जो बरीड मैग्नेट है नॉर्थ मैग्नेटिक की तरफ हम उसका साउथ पोल मानते हैं, जो बिग हमने एक इमेजिन किया है। इसी तरह से इसके अपोजिट अगर हम साउथ की तरफ बात करें तो उस तरफ इस मैग्नेट का नॉर्थ पोल होगा। तो ये कुछ बेसिक से पॉइंट हैं जो हमें समझने हैं। ये सिर्फ एक इमेजिनेशन है कि इस तरह का एक मैग्नेट है, इसलिए हमने साउथ और नॉर्थ को अपनी मर्जी से माना है ताकि कंपास को हम सही बता सकें कि वो नॉर्थ की तरफ क्यों जाती है, क्योंकि साउथ ही नॉर्थ को खींचता है। लेकिन इसके कुछ पॉइंट्स हैं जो हम इसको एक एविडेंस के तरह ले सकते हैं उन पॉइंट्स को, तो चलिए उनको डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहला पॉइंट, अगर आप एक बार मैग्नेट को लेते हैं और एक स्ट्रिंग के ऊपर आप उसको लटका देते हैं, इस तरह से आपने इसको लटका दिया। अब यहाँ पर हम डायरेक्शन ले लेते हैं, मान लीजिए इस तरह से ले लेते हैं, जैसे यहाँ नॉर्थ ले लें, यहाँ साउथ ले लें, इस तरह से, और यहाँ पर हम ले लेते हैं ईस्ट और यहाँ पर ले लेते हैं वेस्ट। अब ये नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में हमेशा अपने आप को अलाइन करेगा ही करेगा, अगर आप इसको फ्रीली सस्पेंड छोड़ देंगे। अगर आप इसको थोड़ा सा हिला भी देंगे तब भी ये अपने आप को नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में अलाइन कर लेगा। क्यों कर लेगा? क्योंकि कोई तो Magnetic Field इसको अपनी तरफ खींच रही होगी इस डायरेक्शन के अंदर, तो वही जो Magnetic Field है हम मान रहे हैं कि वो अर्थ की Magnetic Field है जो इसको खींच रही है, इसको अलाइन कर रही है। तो पहला पॉइंट तो हमारा यही हो जाता है इसके एविडेंस में कि अर्थ जो है इटसेल्फ एक बड़ा मैग्नेट है। दूसरा पॉइंट, अगर आप कोई भी सॉफ्ट आयरन पीस लें और उसको आप बरी कर दें, यानी कि दबा दें, मिट्टी के अंदर आप उसको बरीड कर देते हैं, दबा देते हैं, तो मिट्टी के अंदर बरी करने के बाद अगर कुछ समय बाद आप उसको निकालते हैं, कुछ समय के बाद उसके अंदर जो प्रॉपर्टीज आती हैं मैग्नेट की प्रॉपर्टी आ जाती हैं। तो ऐसा क्यों होता है? आपने तो इसको मिट्टी में दबाया था सॉफ्ट आयरन पीस को, तो इसके अंदर मैग्नेटिक प्रॉपर्टी कहाँ से आ गई? इसका मतलब ये मैग्नेट के कांटेक्ट में आया होगा, Magnetic Field के कांटेक्ट में आया होगा, तभी तो ये मैग्नेट में कन्वर्ट हुआ है। तो ये कन्वर्ट होने का भी कारण हम एक तरह से लगाते हैं कि जो अर्थ है उसके पास Magnetic Field है, तो इसीलिए जब हमने सॉफ्ट आयरन पीस को बरी किया, दबाया और उसको निकाला तो उसके अंदर मैग्नेटिक प्रॉपर्टी आ गई।
थर्ड हम देख लेते हैं, मान लीजिए अगर आप बार मैग्नेट लेते हैं, जैसे आपने नॉर्थ पोल ले लिया, साउथ पोल ले लिया और इसकी फील्ड लाइन हम ले लेते हैं। इसी तरह से हमें यहाँ पर कुछ Magnetic Field लाइंस के अंदर जो है कुछ न्यूट्रल पॉइंट मिलते हैं। न्यूट्रल पॉइंट क्या होते हैं अभी जानते हैं। जैसे मान लीजिए अर्थ की Magnetic Field है, तो यहाँ पर हमें न्यूट्रल पॉइंट मिलेंगे, यानी Magnetic Field लाइन मिलेगी ही नहीं। अगर आप कंपास से चेक करते हैं कुछ इस तरह के न्यूट्रल पॉइंट हमें मिलते हैं। ये हमने अर्थ की Magnetic Field ली है, ये बार की है, मैग्नेट की है किसी की भी। तो क्यों? क्योंकि इसने इसकी Magnetic Field लाइन को कैंसिल कर दिया है कुछ पॉइंट्स पर, इसीलिए तो हमें न्यूट्रल पॉइंट मिले हैं। अगर कैंसिल ना होता तो यहाँ पर हमें पूरी एक Magnetic Field लाइन मिलती, लेकिन यहाँ पर कुछ भी नहीं हमें मिला। अगर हम कंपास से चेक करते हैं तो यहाँ पर इस तरह के कुछ न्यूट्रल पॉइंट मिलने का क्या कारण है कि ये Magnetic Field लाइन कहीं ना कहीं कैंसिल हो रही है, लेकिन हमने तो इसके पास कुछ भी नहीं रखा इस तरह का कोई और मैग्नेट। तो यही एक एविडेंस ये भी हो जाता है कि अर्थ जो है उसके पास Magnetic Field है और उसकी Magnetic Field लाइंस जो हैं ये हमें न्यूट्रल पॉइंट्स प्रोवाइड कर रहे हैं इसकी बार मैग्नेट की Magnetic Field लाइन को कट करके। तो ऐसा आप कह सकते हैं। तो ये कुछ एविडेंसेस पॉइंट इसके साथ आते हैं, फेवर में आते हैं कि अर्थ जो है एक बड़ा, एक ह्यूज मैग्नेट की तरह काम करता है। अब जियो मैग्नेटिज्म क्या है और टेरेस्ट्रियल मैग्नेटिज्म क्या है? ये वो ब्रांच है Physics की जो कि डील करती है with the study of magnetism of earth. जो अर्थ के मैग्नेटिज्म को स्टडी करती है उस ब्रांच ऑफ Physics को हम जियो मैग्नेटिज्म या फिर टेरेस्ट्रियल मैग्नेटिज्म बोलते हैं। अब जो अर्थ की Magnetic Field होती है वो काफी यूनिफॉर्म होती है, क्योंकि नेचर है तो वो काफी यूनिफॉर्मली आप कह सकते हैं कि इसकी Magnetic Field होती है। और जो इसकी स्ट्रेंथ होती है अर्थ के अगर सरफेस पर देखें तो लगभग ये ten raise to power minus की फाइव टेस्ला के करीब ये होती है, ten raise to power minus five tesla के करीब यूनिफॉर्मली ये होती है। और ये ऐसा नहीं है कि सिर्फ अर्थ सरफेस तक ही सीमित रहती है, ये उससे ऊपर भी होती है। जैसे मान लीजिए ये अर्थ का सरफेस है, यहाँ पर तो हमने मान लिया कि इतनी है, लेकिन ऐसा नहीं है कि सरफेस पर ही है ये, ये इससे कई गुना ऊपर तक भी होती है। ये जो Magnetic Field की प्रेजेंस आपको मिलती है लगभग पांच गुना अगर हम रेडियस ऑफ अर्थ लें तो उसको उतने ऊपर तक ये होती है। जैसे रेडियस ऑफ अर्थ को आप मान लें 6400 किलोमीटर है, तो इससे पांच गुना ऊपर तक भी ये जो Magnetic Field जो है एक्सटेंड होती है, लगभग आप कहें इसको बत्तीस हजार किलोमीटर तक ये लगभग होती है, एक्सटेंड होती है। तो ये भी कुछ हमने बेसिक इसके बारे में जाना और इसके कोजेज जान लेते हैं कि अर्थ मैग्नेटिज्म के कोजेज क्या हैं, कारण क्या हैं, अर्थ मैग्नेट की तरह काम कर क्यों रहा है। तो इसके पीछे भी काफी सारी थ्योरी हैं, लेकिन एग्जैक्ट कोई भी नहीं हम कह सकते, लेकिन फिर भी काफी सारी थ्योरी हैं। तो कोजेज ऑफ अर्थ मैग्नेटिज्म, अकॉर्डिंग टू प्रोफेसर ब्रैकेट, वो क्या कहते हैं कि जो अर्थ मैग्नेटिज्म है वो हो सकता है due to rotation of earth about its axis. अब हमें पता है जो अर्थ है अपने एक्सिस पर रोटेट करती है। अब ये भी हमें पता है कि कोई भी सब्सटेंस है वो चार्ज पार्टिकल का बना होता है, जैसे मान लीजिए प्रोटॉन हो गया, इलेक्ट्रॉन हो गया, चार्ज पार्टिकल का बना होता है। अब हर एक सब्सटेंस अगर इन चीजों का बना है और अर्थ जो है रोटेट कर रही है अपने एक्सिस पर, अपने एक्सिस पर रोटेट कर रही है, तो चार्ज पार्टिकल भी तो इसका मतलब जो है रोटेट कर रहे हैं। और जब ये रोटेट करते हैं अबाउट जो एन एक्सिस अगर हम कह लें, तो यहाँ पर सर्कुलेटिंग करंट प्रोड्यूस होना चाहिए। अब हमें पता है करंट जो है, करंट के कारण Magnetic Field पैदा होती है, तो सर्कुलेटिंग करंट अगर पैदा होंगे तो वो रिस्पॉन्सिबल होंगे मैग्नेटाइजेशन के लिए। पहला पॉइंट तो ये हो सकता है। दूसरा, अगर दूसरे पॉइंट की बात करें, जो आउटर लेयर है अर्थ एटमॉस्फेयर की, वो हमारी आयोनाइज्ड स्टेट में है, क्योंकि अर्थ एटमॉस्फेयर जो है उसमें काफी सारे गैसेस हैं। गैसेस जो हैं, गैसेस का मतलब क्या है कि वो आयोनाइजेशन स्टेट में है, वहां पर काफी सारे चार्जेस हैं, ऐसा कह लीजिए। अब अगर फर्स्ट पॉइंट की तरफ जाएं, अगर अर्थ रोटेट करेगी तो ये चार्जेस भी रोटेट करेंगे, तो स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रिक करंट सेटअप होगा इन चार्ज के मूवमेंट से, जो आयंस हैं उनके मूवमेंट से, तो ये करंट जो है वो भी मैग्नेटाइजिंग कर सकती हैं अर्थ को। थर्ड पॉइंट ले लेते हैं, जैसा हमने जाना कि अर्थ रोटेट करेगी, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रिक करंट सेटअप होंगे और ये करंट जो है मैग्नेटाइज कर सकते हैं। थर्ड पॉइंट में हम लेंगे कि जो अर्थ कोर है वो काफी एक्सट्रीमली कहें हॉट और मोल्टन होती है। अर्थ की कोर जो है, अगर अर्थ के नीचे हम जाते हैं, कोर जो है जिसकी बात कर रहे हैं, तो वो काफी हॉट है, काफी गर्म है, काफी मोल्टन स्टेट में है। अब मोल्टन स्टेट में है तो वहां पर आयरन और निकल जैसे पदार्थ भी हैं। अगर हम बात करें आयरन है, निकल है, इस तरह के हैं, तो ये जो एक्सिस पर अपने रोटेट भी कर रही है। तो अब जब अर्थ जो है रोटेट करती है, या कहें कि ये मोल्टन स्टेट में भी है, तो जो ये आयरन और निकल है ये हाईली कंडक्टिंग लिक्विड रीजन के अंदर है, एक तरह से कहें अर्थ के। तो ये जो है हम कह सकते हैं कि यहाँ पर भी जो कोर है ये करंट लूप्स बना रही हो और अर्थ जो Magnetic Field को प्रोड्यूस कर रही हो, ऐसा भी कह सकते हैं। अब ये जो पॉइंट्स हमने लिए तीनों पॉइंट, तो इनको हम किस तरह से रिलेट कर सकते हैं और अगर हम देखें और चीजों से, इसको हम रिलेट कर सकते हैं मून के साथ, चाँद के साथ। चाँद के पास कोई भी इस तरह की मोल्टन कोर नहीं है, उसके पास कोई भी मोल्टन कोर नहीं है, जैसा हमने कहा। तो उसके पास मोल्टन कोर नहीं है तो उसके पास Magnetic Field भी नहीं है। तो इस तरह से रिलेट कर सकते हैं कि अर्थ के पास मोल्टन कोर है, इसके पास Magnetic Field भी है, लेकिन मून के पास ना ही मोल्टन कोर है, इसीलिए उसके पास हम कह रहे हैं कि Magnetic Field भी नहीं होगा। दूसरा दूसरा पॉइंट लेते हैं वीनस से। अब जो वीनस है वो जो है स्लोअर रेट ऑफ रोटेशन के साथ चलता है, यानी कि स्लोवरली वो रोटेट करता है, स्लोली स्लोली रोटेट करता है। तो इसलिए उसके पास Magnetic Field तो है, लेकिन काफी वीक Magnetic Field है। तो हम इसीलिए अर्थ रोटेशन से भी Magnetic Field को जोड़कर देख रहे हैं कि हमारी अर्थ जो है ज्यादा रोटेट करती है इससे, तो इसके पास ज्यादा Magnetic Field है। तीसरा पॉइंट अगर हम ले लें कि कुछ प्लैनेट्स हैं जैसे जुपिटर है, जुपिटर की हम बात करें, जुपिटर जो है फास्टेस्ट रोटेशन रेट है इसका, ये काफी फास्ट जो है रोटेट करता है, तो फास्टेस्ट रोटेशन रेट हम इसका कहेंगे। तो इसीलिए इसके पास क्या है, जैसे यहाँ पर वीनस का स्लो घूमता था ये, तो इसके पास वीक Magnetic Field थी, लेकिन ये फास्ट घूमता है तो इसके पास स्ट्रॉन्ग Magnetic Field है। तो इसीलिए जो है ये जो पॉइंट्स हमने लिए, तो इनको अगर हम इनसे जोड़कर देखें और जो ग्रह है हमारे तो उनसे जोड़कर देखें तो हमें लगता है कि ये जो पॉइंट है ये फेवर में जा रहे हैं। जो भी थ्योरीज जो है, जो भी एक्सपेरिमेंटल थ्योरी लगा लीजिए या जो भी ऑब्जर्वेशन है उनके फेवर में जा रहे हैं। तो इस तरह से Magnetic Field Of Earth के बारे में हमने आज बेसिक पढ़ा और उसके बारे में जानने की कोशिश की। तो यहाँ पर हमने लिखा भी है कि जो सर्कुलेटिंग आयंस हैं जो आयरन के निकल के in the highly conducting liquid region जो कि कोर में लिए थे, तो वो करंट लूप बना रहे हों। तो इन्हीं पॉइंट्स को हमने यहाँ पर लिखा है कि जो मोल्टन कोर से और जो रोटेशन ऑफ अर्थ से रिलेट करते हैं। तो thank you video देखने के लिए, और इसी तरह की वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल लर्न एंड ग्रो पे हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।